यह होता है कि अपनी नहीं नहीं गाडी लोग अभी मत करवाओं। अब आपके साथ हम पहले भी काम करवा चुके हैं। नहीं नहीं गाडी में लगवाई थी बागी की सेल्टोस केसी चली है। तुम आपके चैनल प्रेंड शूर्फिक क्थे बागी करता है। और ट्राफिक कंडिशन पर डिपेंड करते हैं तो हेलो वेलकुम तो चैनल फ्रेंड्स आज की डेट में बहुत सारी गाड़ियों के फेस्टिफ मॉडल्स आ रहे हैं और जिन लोगों ने ये फेस्टिफ मॉडल्स खरीदे हैं और वो CNG के इंस्टॉल कराना चाहते हैं उनके दिमाग में बहुत कंफूजन रहता है कि यार तीजे लिए फेस्ट वाले मॉडल्स है उनके इंजिन्स क्या CNG के साथ कंपैटिबल होंगे की नहीं तो हमारे पास बहुत सारे कॉल्स आते हैं लेकि लोगो लोगों के दिमाग में बहुत डॉट रहते हैं जो नि क्हले को लेकि लोगों के दिमाग में डॉड़ रहता है क्या इन गाडियों के इंजन्स कंपटेबल है CNG को लेकर तो इस वीडियों के जरीए मैं आपका ये डॉट क्लियर करता हूँ कि इन गाड़ियों की फेस्ट मॉडल जरूर आये मगर जो इन में इंजिन्स हैं वो सेम वही पहले वाले ही हैं तो जैसे कि यह 1.2 लीटर्स का 4 सिरंडर इंजिन है वाली सॉनेट में सेम यही इंजिन पहले वाली सॉनेट में भी था तो आप अराम से इन दोनों गाड़ियों में cng kit install करा सकते हो चाहे वो bs6 phase 1 की हो यह phase 2 की हो चाहे automatic हो आप अराम से इस गाड़ी में cng kit install करा सकते हो अप्रूवल्स भी है, RC पर इंडॉस होगा, मगर हाँ, अगर आपके पास GDI इंगें टर्बो वाली जो आरी है, इसमें थ्री सिरिंडर वाली, अगर आगर वो गाड़ी है, तो उसमें अप्रूवल्स नहीं है, उसमें CNG RC पर इंडॉस नहीं होगी, तो आज, जो हमारे पास यह आप देख सकते हैं, फेस्रिट वाली सॉनेट है, आज हमने इसमें गौर्मेंट अप्रूवल्स ब्यासिक्स किट लगाई है, तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, कि हमने इस गाड़ी में जो किट का प्लेस्मेंट किया है, वो किस तरह से किया है, और जो किट का प् प्रिटिंग होगी, और यही इसी तरह से सारा समान का सेट अप होगा, तो शुरुवाद करते हैं, यह हमारा फिलिंग वॉल्व है, इसी के तुरुम गाड़ी में गास फिल कराते है, यह रिड्यूसर है, रिड्यूसर काम होता है, सिंडर्स आने वाली आई प्रिशर गास क साथ में गेज होता है, गेज होता है, जो स्विच होता है गाड़ी में, उसमें इंडिकेट करना कि गाड़ी में भी किती गयास है, और हमें कब ने अक्षिफिल कराना है, यह मैप सेंसर है हमारा, यह इंजेक्टर रेल्स है, यह 8 इंजेक्टर सेट अप किया है, हमने इस ग अगर आप इसमें चार इंजक्टर वारा सेट अप कराते हैं तो आपको दो डिवाइस लगाने पड़ते हैं तो एक किट का ECM हो गया और साथ में एक एट इंजक्टर डिवाइस लगाना पड़ता है अगर जो यह किट हम लोगों ने लगाई है यह सेल्फ सफिशेंट है हर चीज़ को स्मूदली हैंडल करने के लिए तो यह तो सारे पार्ट्स हो गए हमारी C&G किट के उसके अलावा हमने इसमें साथ में लगा है C&G फिल्टर फिल्टर काम होता किसी भी तरह की इंप्यूटी को इंजन में जाने से रोकना wiring की quality आप देख सकते है प्रपरली neat and clean तरह से हम लोगों ने इसमें वाइरिंग की है प्रपरली sleeved है wiring है हमारी किया की wiring है यह हमारी की वी wiring है और आप देख सकते है almost same quality है wiring की साथ में हमने इसके दगाया है dynamic advanced एडवांसर बहुत important role play करता है गाड़ी की performance में जब गाड़ी आप CNG पर चलाते हैं अभी कुछी दिन पहले मैंने एक sonnet की वीडियो डाली थी उसमें करीब 3 दिन पहले CNG get install हुई थी मगर कहीं और से हुई थी और installer ने उसमें किसी तरह का एडवांसर भी नहीं लगाया था और जो placement की थी kit की वो बहुत थी घटिया quality की थी तो हमने उस गाड़ी में reinstallation किया था साथ में डानामिक एडवांसर लगाया था CNG लगाएं तो एडवांसर जरूर लगाएं स्टाटिक एडवांसर इस गाड़ी में बिल्कुल compatible नहीं है स्टाटिक एडवांसर ना लगाएं अगर को installer आपको बोल रहा है कि नहीं ने चलो में बस डानामिक एडवांसर टांग दे और उसको त्यून ना करे तो वह अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगा और गाड़ी आपकी बहुत ही बेकार चलेगी average सब खतम कोई फायदा नहीं होगा CNG लगाने का तो इस बेटर कि हमेशा ऐसी जगह से CNG लगाएं जिस बंदे को उपड़ से लेके नीचे तक हर चीज की नॉलिज़ों गाड़ी की भी और CNG किट की भी इस गाड़ी में हमने जितने भी connections की हैं वो सारे soldering के तुरू किये हैं तो हम लोग भार से purchase करके किसी भी तरह के local couplers गाड़ी में यूज़ नहीं करते हैं बहुत सी जगहों पर हमने देखा होगा बहुत से installers बोलते हैं नहीं coupler to coupler, coupler to coupler जो आते हैं जो भार से लिये जाते हैं वो किसी भी रेपूरेटेट ब्राइंड के नहीं होते वो वक्ते साथ डीले हो जाते हैं और गाड़ी में परेशानी आने लग जाती है तो इस बेटर कि आप wire cut करा के soldering करा लो, soldering कराने के बाद current का flow सेम वैसे ही रहता है जैसे की wire cutने से पहले था और reliability भी 110% बनी रहती है, कोई issue नहीं आता गाड़ी में तो आप देख सकते हैं एक बार कि किस तहां से हम लोगों ने इस गाड़ी में सारी placement किया, kit की हर चीज तरीके से installed है, कुछ भी चीज आपको ऐसा नहीं लगेगा कहीं भी लटका दी, कहीं भी टांग दी, dynamic properly लगाया है, ECM properly लगाया है, बहुत से मैंने installers देखे हैं, हमारे पर गाड़ियां आती है re-installation के लिए, सामने कहीं भी ECM को टांग देंगे, त्यड़ा मेड़ा करके, जहां जगा मिली, उसको टांग दिया, यह नहीं कि उसके ल जगा से, reliable जगा से, आप अपनी गाड़ी में CNG के install करा है, reference के लिए आप मेरी last video देख सकते हैं, sonnet वाली, white रंगी sonnet थी, तीन दिन पहले ही लगी थी, मगर owner बहुत परिशान थे, तो उसमें हमने किस तरह से काम किया और पहले क्या काम हुआ था, वह आप देख सकते हैं, तो अब चलते हैं, एक बार boot space की तरफ, एक चीज़ और, बहुत से लोगों का ये concern होता है कि यार उन्हें, बार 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 बोनेट निखोलना, CNG भराने के लिए, तो वो पीछे से यहां भी filling nozzle लगवा सकते हैं, अच्छा खासा space यहां पर मिलावा है, कंपनी की दरफ से, अराम से यहां पर रेर फिलिंग nozzle लगाया जा सकता है, अब बात करते हैं, boot space की, तो यह हमारा sonnet का boot space, 12 kg का हमने इसमें cylinder लगाया है, यानि 60 liters का stand की quality आप देख सकते हैं, आई वारा stand है, साथ में rubber gripping भी है, साथ में ducting भी किया हमने, तो आप देख सकते हो, अच्छा खासा लगे लिए आपको मिल जाता है, करीब करीब 50 to 60% space आपको मिल जाता है, cylinder इंस्टाल जाने के बाद, और अगर आप इसमें 14 kg का cylinder लगाते हैं, तो आप समझ लो, आपको इतने space के साथ compromise और करना पड़ेगा, आदा आदा इंच दोनों तरों से बढ़ेगा, करीब 1 इंच cylinder औ और भार की तरफ आजाएगा, तो space ठोड़ा कम रह जाएगा, तो यह तो हो गया हमारा पूरा installation, अब एक बार गाड़ी के owner से हम पूछते हैं, तो sir, आपकी brand new sonnet है, 14-15 दिन पुरानी है, 1300 करीब किलोमेटर आपने चला रखी है, आज आपकी brand new गाड़ी में हमने CNC के इंस् पटाप के साथ हम पहले भी काम करवा चुके हैं, बाई की reference से आया हूं मैं, celtos गाड़ी में हमने लगवाई थी, उसमें भी नई गाड़ी में ही लगवाई थी, और काम काफी अच्छा हुआ है, बिल्कुल smoothly काम हुआ है, लग नहीं रहा हमने कुछ काम करवा है, और जो म गरम गरम होता है, गरमी में तो इंग्या, बिल्कुल बढ़िया मेरे को काम लगा, भाई की सेंटोस बढ़िया चल रही है, भी जस्ट वो आया है, सिम्ला से उन्होंने बताया मेरे को, मतलब 11-12 रुपे में उन्होंने सिम्ला चले गए हैं, बाद के एक तरफ, मतलब साइटिसफाइड है, देखिए, भाई के एक बड़े भाई है, कजन, उनकी सेंटोस में हमने शुरुआत में लगाई थी, सी एंजी, जिस टाइम अप्रूवल्स नहीं आयते, उनकी गाड़ी में जो चार इंजक्टर वाली लगाई वी है, और डानमिक अड़वांसर भी सा सारे लोगों के डाउट होते हैं, पहला सबसे होता है कि कौन सी किट लगाऊगे, सबसे पहला सवाल होता है, मेरी गाड़ी में कौन सी किट बेस चलेगी, हर वीडियो में यह बात कहता हूँ, all government approved brands are good, it's all about good installation and tuning, आप महंगे से महंगा brand, ढून लो, dynamic लगा लो, सब कुछ ल सारे brand बढ़िया है, और बहुत से लोगों का एक concern होता है, हमाँ पास बहुत पहरी जाती है कि यार, pricing को लेके, प्राइजिंग को लेके जो factor होता है, जो लोगों का सवाल होता है, किटी तो लगाऊगे, CNG किटी तो लगाऊगे, किटी नहीं होती, किट के साथ बहुत सारे additional parts हम लोग लगाते हैं, जिससे गाड़ी की reliability, किट की reliability, किट की smooth performance, गाड़ी की smooth performance, हर चीज मैटर करती है, सिर्फ kit का डबा लगा देने से और surrender लगा देने से गाड़ी अच्छा perform नहीं करती, उसके साथ बहुत सारे supporting parts होते हैं, जो आपस में sync करके गाड़ी को अच्छा performance, अच्छा output देते हैं, तभी गाड़ी अच्छी चलती है, और average भी अच्छा देती है, आप सस्ती मंदी में ने देखा, लोगों ने 1000-2000 के पीछे दरोदर से लगवा लेते हैं, बहुसी चीजों की कमी होती है, यह नहीं लगाया, वो नहीं लगाया, फिर वो परिशान होते ह हैं, किसी और से काम कराते हैं, फिर परिशान होते हैं, फिर कहीं और जाके और extra cost pay करते हैं, तो it's better, आप initially ही अच्छी जगा से installation कराओ, अगर थोड़ा बहुत आपका initially पैसा खर्च हो रहा है, तो उसकी tension मत लो, वो आप अराम से recover कर लोगे, जब आपकी गाड़ी smooch चले का दिल होता है, उनको छोड़ देते हैं, और कहीं भी काम करा रहते हैं, और फिर घूम फिर के वहीं आ जाते हैं, भाई यार अब आप देख लो, तो it's better, एक ही बार में अच्छी जगा से, reliable जगा से काम कराओ, ताकि आपकी गाड़ी एक ही बार में best fitting हो जाए, और best performance दे, और एक सवाल, एक doubt लोगों की दिमाग में हो रहता है, fuel efficiency को लेके, तो अब जैसे भाई की गाड़ी ये बता रहे हैं, कि अभी इनोंने 1300 km चलाई है, इनको 12 का average दे रही है, पेट्रोल पे, तो इनको मोटा मोटी 20-22 का average CNG पे अराम से मिलेगा, और अगर इनकी गाड़ी य अराम से देगी, बागी average का जो main factor है वो आपकी driving style पे और traffic condition पे डिपेंड करता है, तो इन चीजों का आप अपने mind में रखे जब भी आप अपनी गाड़ी में CNG इंस्टाल करें, तो खेर, इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ खतम करता हूँ, अगर आपको भी अपनी यह वीडियो अच्छी लगी, उसे लाइक करिए, शेयर करिए में जान सब्स्क्राइब करिए, और बेर आइकन दबाना नाफूँ